Hello friends, welcome to my channel Apni Rasoi.
जब हरी सब्जियां खा खा के हम बोर हो जाते हैं तो टेस्ट चेंज करने के लिए कभी हम राजमा बनाते हैं, छोले बनाते हैं, बेसन की सब्जी बनाते हैं। तो उसी तरीके से आज हम बनाएंगे चने दाल के पकौड़े की सब्जी। बहुत ही टेस्टी लगती है और इस सब्जी को आप चावल के साथ खाएं, रोटी के साथ खाएं, बहुत ज़्यादा यम्मी लगती है। तो एक बार इसे आप ज़रूर ट्राई करिएगा। और चलिए देखते हैं कि इस सब्जी को हमने कैसे बनाया था। तो इसे बनाने के लिए हमने एक कटोरी चना दाल को दो घंटे पहले भिगो के रख दिया था फूलने के लिए। अच्छे से फूल गई है। अब इसे हम दो बार अच्छे से धो लेंगे, उसके बाद इसे मिक्सी में पीस लेंगे। तो सबसे पहले हम पानी नहीं डालेंगे, बिना पानी का ही पीसेंगे। ज़रूरत हुई तो एक दो चम्मच पानी डालेंगे, मतलब इसे गीला नहीं करना है। यहाँ पे तीन प्याज को हमने लंबे टुकड़ों में काट के फ्राई कर लिया है। इसे ठंडा करके हमें इसका पेस्ट बनाना है। ग्रेवी के लिए हम इसे यूज करेंगे, लेकिन इतना प्याज इस सब्जी के लिए नहीं चाहिए हमें। हमने ज़्यादा प्याज को भुना है क्योंकि इसका पेस्ट को आप स्टोर भी कर सकते हैं। तो जब भी इस तरीके से पेस्ट बनाए तो आप ज़्यादा मात्रा में बना सकते हैं, ताकि अगली बार जब सब्जी बनाए तो आपके पास पहले से ही प्याज का पेस्ट हो। तो यहाँ पे चने दाल को हमने पीस लिया था। इसमें डालेंगे थोड़ी सी नमक, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच मिर्ची पाउडर। अब इसे अच्छे से फेंट लेंगे। आप चम्मच से भी फेंट सकते हैं या फिर हाथों से भी फेंट सकते हैं। तो जब अच्छे से फेंट के बनाएंगे तो पकौड़ियाँ बहुत ही सॉफ्ट बनेंगी। तेल गरम होने के लिए हमने चढ़ा रखा है। और जब आप इस पकौड़े की सब्जी को बनाते हैं तो आप ऐसे भी पकौड़ी को खा सकते हैं शाम के चाय के साथ, अगर आप रात के डिनर के लिए सब्जी बना रहे हो तो। और सब्जी तो बनेगी ही इसकी अच्छी। तो फ्लेम को हम यहाँ पे लो मीडियम पे रखेंगे और छोटी-छोटी सी पकौड़ियाँ को बनाएंगे और इसे उलटते पलटते हुए अच्छे से हमें गोल्डन ब्राउन होने तक इसे फ्राई करना है। तो ऐसे तो हम लोग हमेशा पकौड़ी बनाकर खाते ही हैं, इसमें ग्रेवी लगाकर बहुत ही टेस्टी सी सब्जी भी बना सकते हैं। तो ये देखिए ऊपर ऊपर से भी ऐसे तेल डाल देंगे और थोड़ी देर में ही ये पकौड़ियाँ जो हैं एकदम तैयार हो गई हैं, लाल लाल हो गई हैं। तो इन्हें हम निकाल लेंगे और इसी तरीके से सारी पकौड़ियों को फ्राई कर लेंगे। तो जिस कढ़ाई में हमने प्याज को भुना था उसी में हम फिर से दो चम्मच तेल डाल देंगे। तेल के गर्म होने पर आधी छोटी चम्मच जीरा डालेंगे और जीरा जब थोड़ी सी भुन जाए तो इसमें एक चम्मच अदरक और लहसुन क्रश किया हुआ डालेंगे। आप अदरक लहसुन का पेस्ट भी ले सकते हैं, पर फ्रेश क्रश किया हुआ अदरक लहसुन का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो इसे हम थोड़ा सा पहले भून लेंगे और जब ये थोड़ी सी भुन जाए लहसुन और अदरक, तब हम इसमें वो भुना और पीसा हुआ प्याज का पेस्ट डालेंगे। तो मैंने यहाँ पे दो चम्मच ये प्याज का पेस्ट लिया है और बाकी जो पेस्ट बचा था उसे हमने डब्बे में रख के फ्रिज में रख दिया है, ताकि अगली बार जब Gravy wali sabzi बनाऊँ तो फटाफट से वो बन जाए।
साथ ही इसमें हम बेसिक मसाले भी डाल लेंगे। तो आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच मिर्ची पाउडर या स्वाद अनुसार, आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर और एक चम्मच धनिया पाउडर। पूरे भर के एक चम्मच हमने लिया है क्योंकि ये Gravy wali sabji है, धनिया थोड़ी ज़्यादा डालेंगे। एक दो चम्मच पानी डाल के अब हम मसालों को अच्छे से भून लेंगे। फ्लेम को लो मीडियम पे ही रखेंगे और तब तक मसालों को भूनेंगे जब तक कि तेल सेपरेट ना होने लगे, मसाले अच्छे से भुन ना जाए। जितने अच्छे से आप मसाले भुनेंगे सब्जी का टेस्ट उतना ही अच्छा आएगा। इस सब्जी को आप रोटी, पराठा, चावल किसी के साथ भी खाएं, बहुत ही ज़्यादा यम्मी लगती है। तो ये देखिए धीरे धीरे ये मसाला भुनने लगा है और तेल जो है सेपरेट होने लगा है। यहाँ पे हम थोड़ी सी क्रश की हुई कसूरी मेथी डालेंगे। कसूरी मेथी से बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है सब्जियों में। तो आधी छोटी चम्मच कसूरी मेथी डालेंगे यहाँ पे। और ये मसाला अच्छे से भून गया है। एक दो मिनट के लिए हम इसे थोड़ा और भून लेते हैं। प्याज का पेस्ट तो पहले से ही, प्याज मतलब भून के उसका पेस्ट बनाया हुआ था, तो ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। अगर आपके पास पहले से प्याज का पेस्ट हो तो बहुत ही जल्दी से Gravy wali sabji बन जाती है। अब हम इसे प्याज पानी डाल देंगे और चेक कर लेंगे कि ग्रेवी कैसी है। जैसी ग्रेवी आपको रखनी हो, गाढ़ी पतली, उसके हिसाब से पानी डालें। तो ये देखिए इतना पानी हमने डाला है इसमें। और अब हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक, आधी छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर और थोड़ी सी धनिया पत्ती। ग्रेवी जो है बॉयल होने लगी है, तो जब इसमें बॉयल आ जाए तब हम इसमें डालेंगे वो फ्राई की हुई पकौड़ियाँ। तो इसमें हम पकौड़ियों को डाल देते हैं और उसके बाद इसे ढक के हम पाँच मिनट तक पका लेंगे। तो अभी ग्रेवी थोड़ी ज़्यादा लग रही है, लेकिन जब ये पकौड़ियों के साथ पकेगी तो पकौड़ियाँ जो है ग्रेवी को थोड़ा सोख भी लेती हैं। तो इनमें डाल ग्रेवी में डालने के बाद अब हम इन्हें थोड़ा ढक देते हैं। और ये देखिए पाँच मिनट के बाद ये सब्जी बिल्कुल तैयार है। बहुत ही टेस्टी सी ग्रेवी है। यहाँ पे ग्रेवी आप चेक कर सकते हैं कि अगर ज़्यादा गाढ़ी लगे तो थोड़ी सी आप इसमें गर्म पानी डाल दें, पतली कर सकते हैं। वैसे बिल्कुल परफेक्ट है चावल या रोटी के साथ खाने के लिए। तो अगर रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें। मैं आपसे फिर मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में। बाय।